So hey guys welcome to the channel we back and guys आज मैं जस्ट बात करूंगा यहाँ पर कि क्या न्यू अपडेट्स हैं, क्या न्यू फीचर्स आए हैं दिसंबर मंथ में आप सभी के लिए। और यहाँ पर एक और इंपॉर्टेंट बात या फिर कहूँ तो एक और इंटरेस्टिंग बात आप सभी के लिए कि शाइनी रेटिंग क्या है इस बार के community day की। आप सबको मैं बताऊंगा शाइनी रेटिंग क्या है, क्या वो ज़्यादा है या फिर कम है, क्या इजी वे में गेट कर सकते हैं शाइनीज या फिर थोड़े से हार्ड है, तो वो सब कुछ बताऊंगा इस वीडियो में। आई होप आपको ये वीडियो थोड़ी सी इंफॉर्मेटिव लगे। So let's start this video. All right friends, यहाँ पर जो फर्स्ट अपडेट है या फिर कहूँ तो एक छोटी सी इंप्रूवमेंट है। आप नॉर्मली जानते थे आप पाइनएप्पल बेरी का अगर यूज़ करते थे Pokemon go के अंदर तो वहाँ पर जस्ट Pokemon की डबल कैंडी मिल जाती थी इंटू टू, यानी कि आपको सिक्स कैंडीज मिलती थी अगर आप पाइनएप्पल बेरी का यूज़ करते थे किसी Pokemon को कैच करने में। और साथ ही साथ यहाँ पर सिल्वर पाइनएप्पल बेरी का यूज़ करते थे तब भी सेम प्रोसेस थी यहाँ पर, लेकिन अब ये छोटा सा चेंजेस है कि अगर आप सिल्वर पाइनएप्पल बेरी का यूज़ करेंगे तो आपको सेवन कैंडीज मिलेगी, ना कि यहाँ पर सिक्स कैंडीज। तो ये छोटा सा इंप्रूवमेंट है। नेक्स्ट अपडेट की बात करूं, इंप्रूवमेंट की बात करूं तो वो है नैनप बेरी का। अब नैनप बेरी का जो ये इंप्रूवमेंट है, ऐसा नहीं है कि आपको जस्ट शो होगा, आपको दिखेगा कि हाँ इसमें इंप्रूवमेंट है, ऐसा नहीं है। जस्ट एक हिडन फीचर है या फिर कहूँ तो हिडन अपडेट है कि आप नॉर्मली जानते हैं नैनप बेरी का आप यूज तब करते हैं जब आप किसी Pokemon को फ्रीज करना चाहते हैं। अब वो थोड़ी सी भी मूवमेंट नहीं करेगा, थोड़ी सी भी अटैक नहीं करेगा, तो उसको कैच करना थोड़ा ईजी हो जाता है, इसलिए आप नैनप बेरी का यूज करते हैं। तो वो एक थोड़ा सा और इंप्रूवमेंट है ये। अब Pokemon बिल्कुल फ्रीज हो जाएगा, थोड़ा सा अटैक भी करता था अगर वो किसी टाइम पर, अब वो भी नहीं होगा। थर्ड है वो है फ्रेंड्स स्टारडस्ट को लेकर। अब स्टारडस्ट की बात करूं तो यहां पर आपको बहुत ज्यादा स्टारडस्ट मिल रही है Pokemon go की तरफ से। आपने नॉर्मली देखी भी होगी, आपने बहुत सारी स्टारडस्ट अभी कलेक्ट कर ली होगी, तो वो इसीलिए क्योंकि यहां पर Pokemon go बहुत ईजी वे में दे रहा है। अगर आप किसी Pokemon को कैच करेंगे नॉर्मल Pokemon को, तो वहां पर ऑलमोस्ट आपको 500 मिल रही है, और कुछ ऐसे Pokemon है जिन्हें कैच करने पर यहां पर आपको ऑलमोस्ट यहां पर 1000 स्टारडस्ट तक मिल रही है आप सभी को। तो वो एक बहुत बड़ी बात हो जाती है हम सभी के लिए। नेक्स्ट अपडेट की बात करूं वो है फ्रेंड्स बडी को लेकर। अब बडी को आप नॉर्मली जानते हैं, यहां पर जो पहले बैटल का ऑप्शन हुआ करता था बडी के साथ, वहां पर आपको वन हार्ट देखने को मिलता था, लेकिन अब ऐसा नहीं है, वहां पर भी आपको अब थ्री हार्ट देखने को मिल रहे हैं। इतना बड़ा अपडेट नहीं है, लेकिन एक थोड़ी सी इंप्रूवमेंट है या फिर कहूँ तो एक थोड़ी सी मदद मिलेगी अगर आपको किसी भी बडी के साथ लेवल अप करनी है बहुत फास्ट। ये एक छोटा सा अपडेट है। नेक्स्ट अपडेट की बात करूं वो है फ्रेंड्स एक्सपी को लेकर। अब एक्सपी आप जानते हैं अभी बहुत इजी वे में एक्सपी मिल रही है आप सभी को, एक्सीलेंट थ्रो पर, नाइस थ्रो पर, ग्रेट थ्रो पर, Pokemon कैच करने पर, रिसर्च कंप्लीट करने पर, यहाँ पर जिम डिफीट करने पर, यहाँ पर टीम को रॉकेट से बैटल करने पर, सब जगह यहाँ पर आपको है एग हैच करने में आपको बहुत ज़्यादा एक्सपीज मिल रही है। Pokemon go खुद चाहता है कि आप दिसंबर से पहले यहाँ पर फोर्टी लेवल पर आ जाएं। community day पर आप बहुत ईजी वे में एक्सपी गेन कर सकते हैं, यहाँ पर स्टारडस्ट भी गेन कर सकते हैं, तो वो ध्यान रखना। community day पे मैंने वैसे भी पहले वीडियो भी बना दी है, तो वो जरूर चेक कर लेना, आपको बहुत ज्यादा इंप्रूवमेंट लगेगी, बहुत ज्यादा हेल्प होगी। और जो स्पॉटलाइट आवर है वहां पर भी आप इजी वे में एक्सपी और स्टारडस्ट गेन कर सकते हैं। तो वो वीडियो जो मैंने बनाई थी आप सभी के लिए स्पॉटलाइट आवर की, वो अगर नहीं देखी हो तो आप जरूर देखना। दोनों ही वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है वैसे तो। और मैं बात करूं यहाँ पर जो चीज आप जानना चाहते हैं कि community day की शाइनी रेटिंग क्या है, तो वो है फ्रेंड्स यहाँ पर 25.6। यस फ्रेंड्स 25.6 है। इट मींस यहाँ पर अगर एक किसी Pokemon को मान लीजिए यहाँ पर वाइल्ड में मैजिकार्प नॉर्मली जानते हैं जो मैजिकार्प आपको मिलेगी। अब मान लीजिए मैजिकार्प को आप बैक टू बैक सीन करते हैं या फिर कैच करते हैं, ऑलमोस्ट अगर यहाँ पर आप 25 मैजिकार्प को सीन या फिर कैच कर लेंगे तो उनमें से एक ना एक शाइनी आपको मिल ही जाएगी। ये एक जस्ट रेटिंग है जो यहाँ पर 2020 में जितने भी community day हुए हैं तो जो शाइनी का परसेंटेज है वो है फ्रेंड्स यहाँ पर 25.6। तो इस वजह से हम यहाँ पर नॉर्मली समझ सकते हैं कि अगर आप यहाँ पर जो दिसंबर मंथ में होने वाला है आप सभी के लिए community day टू डेज का, तो वहां पर आपको ईजी वे में शाइनी जरूर मिल जाएंगे। और जिनको भी यहाँ पर कंफ्यूजन होता है कि community day में क्या ईजी वे में शाइनी मिलते हैं, तो हाँ ईजी वे में मिलते हैं, क्योंकि शाइनी की रेटिंग है वो बहुत कम आ जाती है। अब किसी के लिए ये जो शाइनी रेटिंग है वो थोड़ी और कम हो सकती है या फिर कहूँ तो किसी के लिए थोड़ी ज़्यादा हो सकती है, तो उस पर आप थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान रखना। लेकिन हाँ ईजी वे में आप शाइनी इजीली गेट कर पाएंगे। और भी कुछ जगह हैं जहाँ पर शाइनी की जो रेटिंग है वो थोड़ी सी चेंज हुई है, कहीं इंक्रीज हुई है, कहीं डिक्रीज हुई है, तो वो कभी किसी और वीडियो में शेयर करूंगा आप सभी के साथ। ये वीडियो बताना कैसी लगी आप सभी को, अच्छी लगी हो तो जरूर शेयर करना। मिलता हूं मैं किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए we back फैमिली को we back की तरफ से बाय।
We back.